मेरा नाम राकेश रंजन है, मैं कटिहार से हूँ। इस्लाम मेरे जहन में काफ़ी दिनों से है और मैं PeaceTV कभी-कभी देखा करता था और आपसे काफ़ी इम्प्रेस हूँ। तो एक सवाल मेरे दिमाग में ये आ रहा है कि क्या इस्लाम कबूल करने पर शाकाहारी को क्या मांसाहारी होना ज़रूरी है? ये आम लोगों की जहन में है।
भाई साहब का अच्छा सवाल है कि इस्लाम कबूल करने पे क्या शाकाहारी को मांसाहारी, Vegetarian को Non-Vegetarian होना फ़र्ज़ है? नहीं भाई साहब, इस्लाम में गोश्त खाना फ़र्ज़ नहीं है। इस्लाम में एक इंसान अच्छा मुसलमान रह सकता है सौ फीसद शाकाहारी बनने के बाद भी। इस्लाम में फ़र्ज़ नहीं है।
तो मैं ताहे दिल से इस्लाम को कबूल करना चाहता हूँ
माशाअल्लाह
और खुदा की पनाहों में जीना चाहता हूँ।
माशाअल्लाह। आप मानते हैं कि खुदा एक है?
जी हाँ,
आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है, मूर्ति पूजा गलत है?
गलत है, एकदम गलत है।
आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है?
जी हाँ।
माशाअल्लाह। आपको कोई भी ज़बरदस्ती करे इस्लाम कबूल करने के लिए?
जी नहीं, कोई ज़बरदस्ती नहीं, मैं अकेला हूँ।
आप अपने आप अपने मन से करना चाहते हैं?
जी हाँ,
आपको कोई भी ज़बरदस्ती नहीं कर रहा है, कोई भी रिश्वत नहीं दे रहा है?
कोई ज़बरदस्ती नहीं। रिश्वत किस चीज़ क्या देगा?
पूछ रहा हूँ क्योंकि एक बार ऐसा हुआ था पूना के अंदर, माशाअल्लाह उन्नीस लोग, उन्नीस लोग ने माशाअल्लाह इस्लाम कबूल किया।
जी नहीं।
तो पुलिस जाके पूछी तो डॉक्टर साहब ने कितने डॉलर्स दिए आपको? तो इसीलिए मैं सब लोग के सामने, पुलिस के सामने ही पूछ रहा हूँ। तो हक की बात के लिए डर क्या? तो आप अपने दिल से करना चाहते हैं। और गोश्त खाना इस्लाम में फ़र्ज़ नहीं है, फ़राइज़ बहुत कम है इस्लाम में, फ़राइज़ और हराम बहुत कम है। लोग समझते बहुत चीज़ फ़र्ज़ है। और एक किताब है क्या, सत्तर मेजर सिन, में बड़े गुनाह सत्तर, तो ये सत्तर चीज़ में सत्तर जो मेन फ़र्ज़ और हराम लिखा है उसके अंदर, कुल मिला के और हुई हैं, लेकिन मेन ये है। तो इसके अंदर कहीं भी नहीं लिखा है कि गोश्त खाना फ़र्ज़ है। लोग को ये गलत फहमी है कि मुसलमान को गोश्त खाना ही चाहिए। हाँ, इजाज़त है, इजाज़त वेद में भी है, इजाज़त कुरान में भी है। अगर आपको टेस्टी लगता है खाओ, नहीं टेस्टी लगता मत खाओ। आपको अगर पसंद नहीं आता मत खाओ। तो आप अपने होश हवास से इस्लाम कबूल करना चाहते हैं तो इंशाअल्लाह मैं अरबी में कहूँगा और आप उसे दोहराइए।
जी हाँ।
अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु।
अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह वअशहदु अन्ना मोहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु।
मैं शहादत देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं।
मैं शहादत देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर बंदे हैं।
माशाअल्लाह आप मुस्लिम हो चुके और आप ज़िंदगी भर अगर शाकाहारी भी रहेंगे तो कोई हर्ज नहीं है, गोश्त खाना फ़र्ज़ नहीं है।
Thank you.
और अल्हम्दुलिल्लाह आप कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़िए और मैं ऑर्गेनाइज से दरख्वास्त करूँगा कि जितने भी गैर मुसलमान जो इस्लाम कबूल कर रहे हैं और नहीं भी कबूल कर रहे, सब लोग को हो सके तो इंशाअल्लाह तर्जुमा दीजिए कुरान मजीद का और उनको पढ़ने दीजिए। और इंशाअल्लाह मैं दुआ करूँगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कि आपको और हिदायत दे और इस दुनिया और आखिरत में सबसे बेहतरीन ज़िंदगी दे।
धन्यवाद।